गुरुग्राम CM Manohar Lal ने जीएमडीए के लिए दो हज़ार पाँच सौ चौहत्तर दशमलव चार शून्य करोड़ रुपए के वार्षिक बजट को दी मंजूरी। गुरुग्राम, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने गुरुग्राम महानगर विकास प्राधिकरण जीएमडीए के माध्यम से गुरुग्राम शहर के विकास को गति देने के लिए कई महत्वपूर्ण योजनाओं को स्वीकृति प्रदान की। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में पीडब्ल्यूडी रेस्ट हाउस में शनिवार की देर शाम गुरुग्राम महानगर विकास प्राधिकरण की बारहवीं बैठक आयोजित हुई। इस बैठक में हरियाणा के परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा, शहरी स्थानीय निकाय मंत्री डॉक्टर कमल गुप्ता, बादशाहपुर के विधायक राकेश दौलताबाद सहित अन्य वरिष्ठ अधिकारीगण भी उपस्थित रहे। वहीं हरियाणा के मुख्य सचिव संजीव कौशल भी वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बैठक में शामिल हुए। जीएमडीए द्वारा शुरू की जाने वाली प्रस्तावित परियोजनाओं को जीएमडीए के मुख्य कार्यकारी अधिकारी पीसी मीणा ने प्रस्तुत किया। गुरुग्राम CM Manohar Lal ने जीएमडीए के लिए दो हज़ार पाँच सौ चौहत्तर दशमलव चार शून्य करोड़ रुपए के वार्षिक बजट को दी मंजूरी। गुरुग्राम, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने गुरुग्राम महानगर विकास प्राधिकरण जीएमडीए के माध्यम से गुरुग्राम शहर के विकास को गति देने के लिए कई महत्वपूर्ण योजनाओं को स्वीकृति प्रदान की। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में पीडब्ल्यूडी रेस्ट हाउस में शनिवार की देर शाम गुरुग्राम महानगर विकास प्राधिकरण की बारहवीं बैठक आयोजित हुई। इस बैठक में हरियाणा के परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा, शहरी स्थानीय निकाय मंत्री डॉक्टर कमल गुप्ता, बादशाहपुर के विधायक राकेश दौलताबाद सहित अन्य वरिष्ठ अधिकारीगण भी उपस्थित रहे। वहीं हरियाणा के मुख्य सचिव संजीव कौशल भी वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बैठक में शामिल हुए। जीएमडीए द्वारा शुरू की जाने वाली प्रस्तावित परियोजनाओं को जीएमडीए के मुख्य कार्यकारी अधिकारी पीसी मीणा ने प्रस्तुत किया। शीतला माता मेडिकल कॉलेज के लिए भी 300 करोड़ रुपए मंजूर। मनोहर लाल ने प्राधिकरण के सदस्यों के साथ व्यापक विचार विमर्श करते हुए वर्ष 2023 से 24 के लिए दो हज़ार पाँच सौ चौहत्तर दशमलव चार शून्य करोड़ रुपए के वार्षिक बजट की स्वीकृति प्रदान की। वार्षिक बजट में ढांचागत तंत्र, सड़क, जलापूर्ति, सीवरेज, स्टोम वाटर आदि के लिए पाँच सौ सत्तर दशमलव शून्य छह करोड़ रुपए, कैपिटल वर्क के लिए एक हजार एक सौ इक्यावन दशमलव सात सात करोड़ रुपए, जिसमें स्वास्थ्य सेवाएं विशेषकर शीतला माता मंदिर के लिए 300 करोड़ रुपए, शहरी पर्यावरण के लिए 36 करोड़ रुपए।
ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस के लिए 538 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। वार्षिक बजट के लिए प्राधिकरण के पास दो हज़ार तैंतालीस दशमलव एक सात करोड़ रुपए का राजस्व विभिन्न मदों से प्राप्त होगा। साथ ही शेष पाँच सौ इकतीस दशमलव दो तीन करोड़ रुपए की आवश्यकता पहले से उपलब्ध कॉर्पस फंड से पूरी की जाएगी। टेल एंड सेक्टर्स तक पानी पहुँचाने के लिए 125 करोड़ रुपए की परियोजना स्वीकृत। गुरुग्राम महानगर विकास प्राधिकरण की बैठक में शहर के विभिन्न क्षेत्रों तथा नए सेक्टर्स की जलापूर्ति की मांग को लेकर भी नई मास्टर वाटर सप्लाई लाइन का भी प्रस्ताव रखा गया, जिस पर मुख्यमंत्री ने 20.50 किलोमीटर लंबी मास्टर वाटर सप्लाई लाइन को स्वीकृति प्रदान की। इस लाइन के लिए 125 करोड़ रुपए के बजट को भी स्वीकृत किया गया। बसई जल शोधन संयंत्र पार्ट दो से 200 एमएलडी क्षमता की नई लाइन से सेक्टर 101, 104, 108, 110, 110 A, new Palam Vihar, Palam Vihar, sector 23, NH 48 को पार करते हुए साइबर हब आदि क्षेत्रों में जलापूर्ति होगी। इस लाइन के माध्यम से नए व पुराने शहर में जलापूर्ति की मांग को पूरा किया जा सकेगा।